श्री शिवाय नमस्तेभ्यम दोस्तों, भगवान शिव जी आपकी हर मनोकामना पूरी करे, इसी कामना के साथ आज का वीडियो हम शुरू करेंगे। दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको विस्तार से बताने वाले हैं कि साल 2024 में नवंबर माह में विवाह के शुभ मुहूर्त क्या-क्या बन रहे हैं। नवंबर माह के विवाह के शुभ मुहूर्त की संपूर्ण लिस्ट आज आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा ध्यान से अंत तक देखिएगा, सुनिएगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को छोटा सा एक लाइक कर दीजिएगा और अपने ही चैनल को जो इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों, जब भी विवाह आदि की बात की जाती है तो शुभ मुहूर्त ज़रूर देखा जाता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार देव उठनी एकादशी से शुभ विवाह का दौर शुरू होता है। सितंबर और अक्टूबर में शादी के लिए कोई उपयुक्त मुहूर्त नहीं है। अगला शुभ मुहूर्त नवंबर से शुरू हो रहा है। विवाह की शुभ अवधि 17 जुलाई साल 2024 को देवशयनी एकादशी के दिन समाप्त हो गई थी। हिंदू धार्मिक मान्यता के अनुसार भगवान विष्णु इस दिन से 4 महीने के लिए योग निद्रा में प्रवेश करते हैं। जिस दिन से देवउठनी एकादशी होती है, जब वो योग निद्रा से बाहर आते हैं, उस दिन से ही दोबारा विवाह जैसे मंगल कार्यों की शुरुआत होती है। ऐसे में चलिए जानते हैं कि साल 2024 के नवंबर माह में किन दिनों शुभ मुहूर्त बन रहे हैं। दोस्तों दोस्तों जैसे कि आपको बता दूं कि देव उठनी एकादशी 12 नवंबर साल 2024 दिन मंगलवार को है। तो बहुत सारे लोगों के यहाँ जो होता है वो उसी दिन यानी 12 नवंबर साल 2024 दिन मंगलवार को देव उठनी एकादशी के साथ साथ तुलसी विवाह भी प्रारंभ हो जाएगा। और कई घरों में ऐसा होता है कि देव उठनी एकादशी के दूसरे दिन यानी वे 13 नवंबर साल 2024 दिन बुधवार को जो है वो तुलसी विवाह करेंगे। तो ऐसे में देखा जाए तो नवंबर माह का जो पहला विवाह जिस दिन शुरू हो रहा है देवउठनी एकादशी से, तो वो मान के चलिए कि 12 नवंबर 13 नवंबर साल 2024 से ही प्रारंभ हो रहे हैं। चलिए दोस्तों, आपको नवंबर माह के विवाह के शुभ मुहूर्त की दिन और दिनांक साथ ही साथ नक्षत्र और तिथि भी बतला देते हैं। सबसे पहले मुहूर्त बन के आ रहा है 12 नवंबर साल 2024 दिन मंगलवार, नक्षत्र रहने वाला है उत्तर भाद्रपद, तिथि रहने वाली है द्वादशी। 13 नवंबर साल 2024 दिन बुधवार शुभ विवाह का मुहूर्त बन रहा है। नक्षत्र रहने वाला है रेवती, तिथि रहेगी त्रयोदशी। अगला शुभ मुहूर्त नवंबर माह में निकल के आ रहा है दोस्तों 16 नवंबर साल 2024 दिन शनिवार को, नक्षत्र रहने वाला है रोहिणी, तिथि रहेगी द्वितीया।
अगला शुभ मुहूर्त बन के आ रहा है दोस्तों 18 नवंबर साल 2024 दिन रविवार। नक्षत्र रहने वाला है रोहिणी मृगशिरा, तिथि रहेगी द्वितीया और तृतीया। अगला जो शुभ मुहूर्त बन रहा है दोस्तों वह रहने वाला है नवंबर 22, यानी 22 नवंबर साल 2024 दिन शुक्रवार। नक्षत्र रहेगा मघा, तिथि रहने वाली है दोस्तों अष्टमी। अगला जो शुभ मुहूर्त बन के आ रहा है दोस्तों वह रहेगा 23 नवंबर साल 2024 दिन शनिवार। नक्षत्र रहने वाला है मघा, तिथि रहने वाली है अष्टमी। 25 नवंबर साल 2024 दिन सोमवार को अगला शुभ विवाह का मुहूर्त बन रहा है नवंबर में। नक्षत्र रहने वाला है हस्त, तिथि रहने वाली है दोस्तों एकादशी। 26 नवंबर साल 2024 दिन मंगलवार, नक्षत्र रहने वाला है हस्त, तिथि रहेगी दोस्तों एकादशी। अगला जो शुभ मुहूर्त बन के आ रहा है दोस्तों वो रहने वाला है 28 नवंबर साल 2024 दिन बृहस्पतिवार। नक्षत्र रहने वाला है स्वाति, तिथि रहेगी दोस्तों त्रयोदशी। और नवंबर माह का आखिरी व अंतिम शुभ विवाह का शुभ मुहूर्त रहने वाला है 29 नवंबर साल 2024 दिन शुक्रवार। नक्षत्र रहने वाला है स्वाति, तिथि रहने वाली है दोस्तों त्रयोदशी। तो कुल मिलाकर मैंने आपको यहाँ पर नवंबर माह के यानी साल 2024 नवंबर माह के शुभ विवाह का शुभ मुहूर्त आपको बतला दिया है दोस्तों। आशा करती हूँ ये आपको छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को छोटा सा एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक छोटा सा लाइक हमें प्रेरित करता है और भी अच्छे अच्छे नए नए वीडियो बनाने के लिए। बहुत जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ दोस्तों। तब तक ऋषि शिवाय नमस्तुभ्यम। धन्यवाद दोस्तों।